नमस्कार दोस्तों, मैं रश्मि Puja Path Rashmi Ke Sath channel में आप सबका स्वागत है। तो साल 2023 में चैत्र माह की त्रयोदशी सोम प्रदोष व्रत कब है, व्रत का महत्व, पूजा विधि और सामग्री का वीडियो मैं आप सबके साथ लेकर आई हूँ। तो अप्रैल में पहला प्रदोष व्रत 3 अप्रैल को लग रहा है। 3 अप्रैल को सोमवार है और इस दिन त्रयोदशी तिथि सुबह छः बजकर पच्चीस मिनट से लग रही है, इसलिए इस दिन सोम प्रदोष व्रत किया जाएगा। सोम प्रदोष व्रत के बारे में कहा जाता है कि इस दिन भगवान भोलेनाथ प्रदोष काल में बड़े ही प्रसन्न रहते हैं और नृत्य करते हैं। इस समय में जो भी भक्त सोम प्रदोष व्रत की कथा का पाठ करते हैं और भोलेनाथ की पूजा करते हैं तो पूजा का फल फूल लड्डू के साथ करें। भगवान भोलेनाथ को सफ़ेद कलर के फूल अवश्य अर्पित करें। तो अगर आप सबको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा। फर्स्ट टाइम चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। 3 अप्रैल को सोमवार है और इस दिन त्रयोदशी तिथि जो कि छः बजकर पच्चीस मिनट पे लग रही है, इसलिए इस दिन सोम प्रदोष व्रत किया जाएगा। और मैंने पहले ही बताया है कि इस दिन व्रत रखना बहुत ही फलकारी है, क्योंकि सोम प्रदोष के दिन जो भगवान भोलेनाथ बड़े ही प्रसन्न रहते हैं और नृत्य करते हैं, तो इस दिन आपको व्रत रखना बहुत ही लाभकारी माना जाएगा। तो आप इस दिन व्रत अवश्य रखें। तो त्रयोदशी तिथि में पूजा का मुहूर्त शाम में सूर्यास्त से 45 मिनट पहले और 45 मिनट बाद का होता है। इसी समय प्रदोष काल कहलाता है। इस काल में मनुष्य को संध्या वंदन और ध्यान पूजा करना चाहिए। इससे सूर्य ग्रह भी अनुकूल होते हैं। अगर आप व्रत नहीं भी रखते हैं तब भी आप त्रयोदशी दिन के दिन संध्या वंदन और पूजन बड़े अच्छे से करें। तो अभी 3 अप्रैल को त्रयोदशी तिथि का आरंभ जो है वो 3 अप्रैल को सुबह छः बजकर पच्चीस मिनट पर हो रहा है और समापन उसका 4 अप्रैल को सुबह आठ बजकर छः मिनट पर हो रहा है। तो आपको व्रत 3 अप्रैल को रखना है और उसका पारण 4 अप्रैल को करना है। तो इस तरह से मैंने बताया कि इसका प्रदोष काल का मुहूर्त क्या है। अब शुभ मुहूर्त कब है जब आपको पूजन करना है, तो 3 अप्रैल शाम पाँच बजकर पचपन मिनट से सात बजकर तीस मिनट पर आपको पूजन करना है। वही अप्रैल में दूसरा सोम प्रदोष व्रत जो कि अगला है वो 17 अप्रैल को किया जाएगा। इस दिन कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि होगी। इस दिन दोपहर तीन बजकर सैंतालीस मिनट से त्रयोदशी तिथि लगेगी और प्रदोष व्रत का पूजन शाम पाँच बजकर सत्तावन मिनट से सात बजकर बत्तीस मिनट तक किया जाएगा। तो आपको पूजन कब करना है, पाँच बजकर पचपन मिनट से सात बजकर तीस मिनट के बीच में। अब प्रदोष काल की पूजा विधि, प्रदोष व्रत में आपको कैसे पूजन करना है। सुबह किसी भी व्रत में आप रखते हो, कोई भी व्रत करते हो, पूजन करते हो, तो आप इसको सबे सवेरे जल्दी स्नान कर लेना है। स्नान करने के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र पहने, झूठे कपड़े बिल्कुल भी ना पहने। घर के मंदिर में दीप अवश्य प्रज्वलित करें। अगर संभव हो तो व्रत करें। अगर आप व्रत नहीं कर रहे तो भी आप पूजन कर सकते हो। भगवान भोलेनाथ का गंगा जल से अभिषेक कर भगवान भोलेनाथ को पुष्प अर्पित करें। इस दिन भोलेनाथ के साथ माता पार्वती और गणेश जी की पूजन भी किया जाता है। किसी भी शुभ कार्य में सबसे पहले गणेश जी का पूजन किया जाता है। भगवान शिव को भोग लगाएं। इस बात का ध्यान रखें, भगवान को सिर्फ सात्विक चीज़ों का ही भोग लगाना है। भगवान शिव की आरती करें। इस दिन भगवान का अधिक से अधिक ध्यान करें। भगवान भोलेनाथ का आप गंगा जल से अभिषेक करने के साथ दूध, दही और पंचामृत से भी उनका अभिषेक अवश्य कर सकते हैं। प्रदोष व्रत की पूजा सामग्री तो अबीर, गुलाल, चंदन, अक्षत, फूल, धतूरा, बेलपत्र, जनेऊ, कलावा, दीपक, कपूर, अगरबत्ती, फल। तो ये सारी चीज़ें आपको प्रदोष व्रत के लिए, उसके साथ साथ आम की टेरी और आप कलश बना रहे हैं तो कलश के लिए आपको जल, शुद्ध जल, कलश का लोटा, उसके साथ साथ थोड़ा सा अक्षत जो कलश के लिए आप रखोगे और उस पर रखने के लिए एक दीपक और चौक बनाने के लिए आपको आटे का की ज़रूरत पड़ेगी। प्रदोष व्रत का महत्व शास्त्रों के अनुसार सोम प्रदोष व्रत का खास महत्व होता है। इस दिन व्रत रखने से दो गायों का दान के बराबर फल मिलता है। पूरी निष्ठा से सोम प्रदोष व्रत रखने से भगवान शिव भक्तों के सारे कष्टों को दूर करते। इतना ही नहीं, जिन लोगों की कुंडली में चंद्र दोष है उनको भी सोम प्रदोष व्रत जरूर रखना चाहिए। ऐसा करने से चंद्रमा की स्थिति बहुत ही मजबूत होती है। तो इस तरह से मैंने आप सबको इस वीडियो में बताया कि सोम प्रदोष व्रत कब है, व्रत का महत्व क्या है, पूजा विधि क्या है, किन किन सामग्रियों की आपको आवश्यकता होने वाली है और किस मुहूर्त में आपको पूजन करना। जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर करिएगा।